नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा वूट की सीरीज द रायकर केस के बारे में। आज मैं इस वीडियो में इस सीरीज़ के एंडिंग के बारे में बात करूंगा और जो नेक्स्ट सीज़न आएगा उसमें क्या हो सकता है उसके बारे में चर्चा करूंगा। लेकिन उससे पहले एक ख़ास बात कि यदि आपने ये सीरीज़ नहीं देखी है तो थोड़ा सा रुक जाइए, इस सीरीज़ को देखिए, उसके बाद ही इस वीडियो को देखिएगा। इससे दो बातें होंगी, एक तो मेरी बातें आपको आसानी से समझ में आएंगी और दूसरा ये कि ये वीडियो स्पॉइलर से भरी हुई है तो उससे भी आप बचे रह सकते हैं। दोस्तों, ये जो सीरीज़ शुरू होती है, जब कहानी शुरू होती है तो हम देखते हैं कि तरुण का मर्डर हो जाता है। तरुण जो कि नायक रायकर फैमिली का सबसे छोटा सदस्य है। और फिर हम देखते हैं कि शक की सुई अलग-अलग किरदारों पर घूमती है। जब ये कहानी ख़त्म होती है, सातवें एपिसोड में बहुत सारे चौंकाने वाले खुलासे होते हैं और हम देखते हैं कि ये सारा ताना बाना जो है वो यशवंत नायक रायकर जो कि इस परिवार के मुखिया हैं और उनकी जो पत्नी है साक्षी, तो ये सारा ताना बाना साक्षी का बुना हुआ है, जिसकी भूमिका यहाँ निभाई है अश्विनी भावे ने और यशवंत बने हुए हैं अतुल कुलकर्णी। तो दोस्तों, ये जो कहानी है इसमें हम कई अप्स एंड डाउन्स देखते हैं या फिर रिश्तों की खोखलाहट, जो रिश्तों के बीच करवाहट या खोखलापन है वो सारी चीज़ें देखते हैं। लेकिन लास्ट के एपिसोड में हमें देखने से ये पता चलता है कि ये सारी साजिश जो है इसका केंद्र साक्षी रहती है। देखिए कि यशवंत नायक रायकर वो भी बड़ा एम्पायर चलाते हैं, काजू के उनके बागान है, लेकिन बहुत सारे हो सकता है कि गलत गतिविधियों में वो शामिल हों, जैसा कि उन्होंने खुद बाद में कन्फेस किया अपने बेटे मोहित के सामने कि उनके हाथ खून से रंगे हैं। और देखिए कि ये फैमिली बड़ी है, रिच है, लेकिन ये पावर चाहती है। तो यशवंत की इच्छा क्या है कि राज्यसभा जाने के लिए, राज्यसभा जाने की सीढ़ी कौन बनता है? राणे, जो कि एक पॉलिटिकल लीडर है। तो राणे से ये किसी तरह से बिगाड़ नहीं करना चाहते हैं, उससे बना करके रखना चाहते हैं। और शायद इनके इलीगल अफेयर्स के बारे में भी राणे को कुछ पता है, जैसा कि हमने देखा कि राणे कहता है यशवंत से कि देखो, पार्टी में जो तुम चंदा देते हो उससे कुछ नहीं होता, मैं चाहूँ तो तुम्हारी कंपनी को बर्बाद कर सकता हूँ। और ये जो साक्षी है ये बहुत ही महत्वाकांक्षी महिला है, ये अपने परिवार के रसूख को बनाए रखना चाहती है और चाहती है कि किसी तरह की कोई आंच उस पर ना आए और जो पावर है, पॉलिटिकल पावर है, वो भी वो गेन करे और इसके लिए वो फिर किसी हद तक चली जाती है। इन बिटवीन एक और घटना हो जाती है, जो राणे का बेटा है एकलव्य, वो एक गुस्से में आकर के रोड पे एक लड़की का मर्डर कर देता है और तृप्ति जब अपने पिता यानी कि यशवंत के भाई के साथ जाती है तो इन दोनों की हत्या हो जाती है। तो यहाँ ये अंदाज़ा लगाना बहुत ही आसान है कि साक्षी ने ही इसके बारे में राणे को या फिर उसके बेटे एकलव्य को बताया होगा और फिर एक साजिश के तहत इनकी हत्या कर दी गई। फिर हम देखते हैं कि जो तरुण है वो अपने पिता और बहन की हत्या के बारे में सब कुछ जान जाता है और साक्षी बिल्कुल नहीं हिचकती है, उसको भी मौत के घाट उतार देती है। जब इनका अपना बेटा मोहित कमज़ोर कड़ी बनने लगता है तो साक्षी उसे भी जहर दे देती है। तो यहाँ तक की कहानी तो बिल्कुल ही आपने देखी और इसके पीछे वही बात थी जो पॉलिटिकल पावर इनको चाहिए या परिवार का रसूख चाहिए। दोस्तों, यह कहानी जिस तरह से ख़त्म की गई, इसमें अगले सीजन को लेकर के बहुत सारी संभावनाएं हैं। देखिए कि जब ये कहानी ख़त्म हुई तो हमने देखा कि ये जो तृप्ति है जिसके कि मरने की बात हो रही है, वो तृप्ति मरी नहीं है, जिंदा है और इताशा को भी उसी जगह पर ला करके एकलव्य ने कैद किया है जहां तृप्ति को उसने कैद करके रखा हुआ है। वो उसे ड्रग्स दे रहा है और वो बिल्कुल ही अनकॉन्शियस है। तो अब अगले सीजन में हमें ये देखने को मिल सकता है कि तृप्ति अपनी बहन को किसी तरह से, सॉरी इताशा अपनी बहन तृप्ति को किसी तरह से बचा करके निकल रही है और फिर वो न्याय की तलाश करती है। हम ये भी देखते हैं कि यशवंत जो कि एक समय पे कमज़ोर पड़ गए थे, हालांकि जो कहानी है उससे ये लगता ज़रूर है कि जो जो पावर का गेम था ये यशवंत और साक्षी ने साथ खेला था, लेकिन बाद में यशवंत थोड़े कमज़ोर पड़ जाते हैं। तो अब फिर साक्षी और यशवंत एक साथ हैं जो कि हमें देखने को मिला। इसके अलावा एकलव्य, इसका जो कहिए कि दुश्मनी का लेवल है, जो इसके नफ़रत का लेवल है, गुस्से का लेवल है, वो थोड़ा सा अगले सीजन में बढ़ के ही हमें दिखेगा। राणे से वो साफ कह देता है अपने पिता से कि अभी तो गेम शुरू ही हुआ है। इसके अलावा हम देखते हैं कि लिली जो कि तरुण की माँ थी और इस पूरे घटनाक्रम में वो एक मुख्य किरदार है, उनको शहर से दूर भेज दिया जाता है। तो हो सकता है कि अगले सीजन में लिली वापस आए और परिवार की जो प्रॉपर्टी है उस पर वो अपनी दावेदारी पेश करे, क्योंकि लिली के हस्बैंड और यशवंत दोनों भाई थे और ये जो पूरा एम्पायर है ये इन दोनों भाइयों का है। तो अब ये भी हो सकता है कि लिली एक मजबूत कैरेक्टर के रूप में सामने आए, वो परिवार के साथ वो मतलब परिवार के संपत्ति में हिस्सा मांगे और फिर ये जो तृप्ति हैं और इताशा हैं वो भी इनके साथ आ सकती हैं। इसके अलावा दोस्तों हमें एक और चीज़ बहुत ख़ास हो सकता है कि देखने को मिले और मुझे लगता है कि अगले सीज़न में ये जो मोहित का कैरेक्टर है ना वो बहुत ज़्यादा कुछ खास रोल प्ले करने वाला है। देखिए मोहित को अभी जहर दे दिया गया था और हो सकता है कि अगले सीज़न के एक दो एपिसोड तक तो वो थोड़ा सा अनकॉन्शियस ही रहे या बीमार रहे, लेकिन बाद में उसको एक महत्व बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करनी होगी और शायद एक चयन भी उसे करना पड़ सकता है कि वो अपनी बहन और चाची के साथ रहे या माता पिता के साथ रहे। इसके अलावा पुलिस इन्वेस्टिगेशन का भी एक अलग एंगल आपको दिख सकता है। देखिए लिली मर चुकी है और लिली के पास तृप्ति का मोबाइल था जिसमें ये सारी रिकॉर्डिंग थी जो एकलव्य ने उसका मर्डर किया लड़की का रोड पे।
तो अब हो ये सकता है कि लिली ने इसकी एक कॉपी कोई बना रखी हो और पुलिस इन्वेस्टिगेशन में वो सारी चीज़ें निकल करके सामने आए। तो दोस्तों अभी तो ये सारी बातें जो मैंने आपको कही वो एक अंदाजे के तौर पे कही है। सीज़न टू के बारे में न कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट है, न इसके बारे में कोई चर्चा है, लेकिन जब भी इसका सीज़न टू आएगा तो हो सकता है कि कहानी उसी तरह की हो जैसा मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ, या हो सकता है कि कहानी बिल्कुल ही अलग हो। तो अब ये देखना थोड़ा इंटरेस्टिंग होगा कि इसका दूसरा सीजन जब आता है तो किस तरह से हमारे सामने इसकी कहानी पेश की जाती है। दूसरे सीजन के बारे में दोस्तों यदि कोई अनाउंसमेंट होती है या कोई चर्चा होती है तो फिर मैं आपको जानकारी तो दूंगा ही। तब तक देखिए आप मेरे वीडियोस को, मेरे चैनल को पसंद करिए। यदि सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। यदि अभी अभी सब्सक्राइब किया है तो बेल बटन प्रेस करने के बाद ऑल भी प्रेस करिएगा। कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट करिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।